नमस्ते, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker पे। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग बायोलॉजी को पूरा कंप्लीट कर चुके हैं फ्रेंड्स। तो देखिए आज से हम लोग पढ़ेंगे फ्रेंड्स फिजिक्स। देखिए तो ये फ्रेंड्स जो आपका जो फिजिक्स का वो डे है वो डे आपका एट है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जितने भी आपके जितने भी डे वन डे टू अपलोड किया, तो प्लीज़ फ्रेंड्स अगर आप अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ आप जाके प्लेलिस्ट विजिट करके आप देख सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स ये जो बैच आप लोग का स्टार्ट किया हमने, ये आपका बिहार दरोगा, बिहार पुलिस और बिहार SSC के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ फ्रेंड्स शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और इससे पहले फ्रेंड्स आप लोग के लिए मास्टर वीडियो बायोलॉजी का अपलोड कर चुका हूँ, तो प्लीज़ आप नहीं देखे होंगे तो जाकर प्लेलिस्ट में देखिएगा, अप्रॉक्स ढाई घंटे का मास्टर वीडियो पूरा बायोलॉजी कंप्लीट है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं भौतिकी विज्ञान। तो आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे फिजिक्स और इसका भी खात्मा हम लोग बहुत जल्दी करने वाले हैं। ठीक है, तो बने रहिए, जुड़े रहिए pcsmaker channel पर। और प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है, तो देखते हैं आज हम लोग मापक, मात्रक एवं इकाई। तो देखिए इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है मैं सभी आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले है कि द्रव्य तथा ऊर्जा और उसकी परस्पर क्रियाओं का अध्ययन क्या कहलाता है, तो भौतिक विज्ञान कहलाता है। ठीक है, तो द्रव्य तथा ऊर्जा के उसके परस्पर क्रियाओं क्या कहते हैं, तो भौतिक विज्ञान कहते हैं। भौतिक विज्ञान का जो पिता है कौन है, वो तो आइंस्टीन है। फादर ऑफ फिजिक्स किसे कहते हैं, तो आइंस्टीन को कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्या कि E बराबर एम सी स्क्वायर का समीकरण किसने दिया था, आइंस्टीन ने ही दिया था। ठीक है, याद रखिएगा। भौतिक शब्द की उत्पत्ति हुई थी फ्यूसिस से, और ये जो फ्यूसिस मतलब फ्यूसिस का ना ग्रीक अर्थ में क्या होता है, प्राकृतिक इसका अर्थ होता है, याद याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट कि वर्तमान में मापन का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सामान्य पद्धति क्या है, तो एसआई यूनिट, जिसको बोलते हैं ना एसआई यूनिट, जिसको स्टैंडर्ड इंटरनेशनल कहते हैं। ठीक है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे है। ठीक, नेक्स्ट है कि एसआई पद्धति स्वीकार किया गया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट, 1967 में। तो उन्नीस सौ सड़सठ में क्या हुआ था कि एसआई पद्धति को स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट है कि एसआई पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है, सात होती है। तो याद रखिएगा इसमें क्वेश्चन आता है कि एसआई पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या क्या है, तो सात, और संपूरक मात्रकों की संख्या कितनी है, तो दो। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा ये दोनों। ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका कि प्रकाश वर्ष मात्रक है किसका, दूरी का। तो दूरी का जो मात्रक क्या है, तो प्रकाश वर्ष है, और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है तो nine point four six into ten to power twelve kilometre, ये याद रखिए। या मीटर में होता है nine point four six into ten to power fifteen metre, kilometre में दस के पावर बारह हो जाएगा और मीटर में दस के पावर पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है, तो ये बहुत ही देखिए दूरी मापने की इकाई जिसको हम लोग क्या कहते हैं, तो यह मैंने अभी आपको बताया कि दूरी मापने की इकाई को क्या कहते हैं। देखिए तो दूरी मापने की इकाई को हम लोग प्रकाश वर्ष कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रकाश वर्ष, कंफ्यूजन हो इसलिए मैं आपको दिखाया हूँ कि प्रकाश वर्ष मात्रक किसका, तो दूरी का। तो दूरी मात्रक की मात्रक मतलब कि दूरी मापने की इकाई को क्या कहते हैं, प्रकाश वर्ष कहते हैं। लेकिन सबसे अगर ज़्यादा पूछे तो वो क्या हो जाता है, तो वो हो जाता है पार्सेक, यानी कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई। ठीक है, तो याद रखिएगा पार्सेक, कन्फ्यूजन मत होइएगा कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई पार्सेक को कहते हैं। ठीक है, याद रखिए। अब प्रकाश वर्ष की किसकी इकाई है, तो दूरी मापने की इकाई है। अब देखिए नेक्स्ट है आपका कि एक प्रकाश मतलब एक पार्सेक बराबर होता है तो three point two six two प्रकाश वर्ष के, ठीक है। मतलब एक पार्सेक किसके बराबर होता है तो तीन दशमलव दो छः दो प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। समुद्री दूरी मापने की इकाई क्या है तो नॉटिकल, ठीक है, नॉटिकल मील है, ये समुद्री दूरी मापने की इकाई है, याद रखिएगा। देखिए नॉटिकल मील है, एक नॉटिकल मील बराबर क्या होता है तो one point eight five two kilometre, एक दशमलव आठ पाँच दो किलोमीटर जैसे आप लोग याद रखिए, ठीक है। समुद्री दूरी मापने की इकाई क्या है तो नॉटिकल मील है, और एक नॉटिकल मील बराबर क्या होता है एक दशमलव आठ पाँच दो किलोमीटर, यानी one point eight five two kilometre. जल की प्रवाह दर को मापा जाता है तो याद रखिए क्यूसेक से, मतलब जल का जो भी प्रवाह दर होता है ना उसको हम लोग क्यूसेक से मापते हैं। और एक क्यूसेक बराबर क्या होता है तो अट्ठाईस दशमलव तीन एक सात लीटर, यानी कि twenty eight point three one seven litre होता है एक क्यूसेक बराबर। नेक्स्ट है कि समतल कोण का मात्रक क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे हुए हैं ये दोनों, ठीक है। ये संपूरक कोण होते हैं तो याद रखिएगा कि समतल कोण का मात्रक होता है तो रेडियन, और घन कोण का मात्रक क्या होता है तो स्टेरेडियन होता है, ठीक है। नेक्स्ट कि रेखीय वेग का मात्रक क्या होता है मीटर, मीटर पर सेकेंड होता है। रेखीय वेग का मात्रक क्या होता है तो मीटर पर सेकेंड। अब दो वस्तुओं के बीच के कोणीय दूरी का मापा जाता है तो सेक्सटेंट से, याद रखिएगा कि दो वस्तुओं के बीच के कोणीय दूरी को मापा किससे जाता है तो याद रखिएगा सेक्सटेंट से मापा जाता है। जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या होता है तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर। जड़त्व आघूर्ण याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है कि जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या होता है तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर होता है, किलोग्राम मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है कि वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई मापी जाती है तो डॉब्सन से। ओजोन परत की मोटाई किससे मापते हैं तो डॉब्सन से मापते हैं। प्रेरकत्व का मात्रक होता है तो हेनरी, प्रेरकत्व का मात्रक क्या होता है तो हेनरी होता है। नेक्स्ट है आपका कि प्रदीप्ति घनत्व का मात्रक होता है तो लक्स, प्रदीप्ति घनत्व का क्या मात्रक होता है तो लक्स होता है। द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है तो किलोग्राम, पता है, ठीक है। एक माइक्रोन बराबर होता है zero point zero zero one millimetre के, तो एक माइक्रोन बराबर कितना तो zero point zero zero one millimetre के। अब zero point zero zero one millimetre बराबर होता है दस पावर माइनस छः मीटर के, ठीक है। तो याद रखिए ten to power minus six metre के बराबर होता है क्या तो zero point zero zero one millimetre बराबर होता है। एक नैनोमीटर बराबर होता है दस पावर नौ मीटर के, एक नैनोमीटर बराबर होता है ten to power minus nine metre के, ठीक है। फर्मी मीटर है तो लंबाई की न्यूनतम इकाई, देखिए यहाँ पे क्या बताया, लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है तो फर्मी मीटर है। नेक्स्ट है कि है कि ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है तो ल्यूमेन, ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या होता है ल्यूमेन होता है। तो ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है तो कैंडिला, तो ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या होता है तो कैंडिला होता है। एक पिकोग्राम बराबर होता है तो दस के बाद माइनस बारह ग्राम के, एक पिकोग्राम ten to minus twelve gram. एक फैमटो बराबर होता है ten to minus fifteen metre, यानी कि दस के बारह माइनस पंद्रह मीटर के। दोनों याद रखिएगा। देखिए एक पिकोग्राम बराबर होता है दस के बारह माइनस बारह ग्राम के, और एक फैमटो बराबर होता है दस के माइनस पंद्रह मीटर के, ठीक है। अब एक बैरल बराबर होता है एक सौ उनसठ लीटर में, मतलब एक बैरल में कितने लीटर होते हैं तो एक सौ उनसठ लीटर होते हैं।
देखिए एक गैलन बराबर होता है तो तीन दशमलव सात पाँच सात आठ पाँच यानी कि three point seven eight five litre होता है, एक गैलन बराबर होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा कि एक कैरेट हीरा बराबर होता है तो दो सौ मिलीग्राम के, एक कैरेट जो हीरा होता है किसके कितने ग्राम के, तो वो दो सौ मिलीग्राम के बराबर होता है। एक फैदम बराबर होता है तो छः फीट के, कितने फीट के, तो छः फीट के एक फैदम बराबर होता है। अब देखिए महत्वपूर्ण मापन उपकरण क्या है, तो गैसों का दाब मापा जाता है कि मैनोमीटर से। बहुत ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वाला उपकरण, ये हंड्रेड परसेंट एग्जाम में कोई भी एग्जाम में आपको पूछता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट आप देखते हैं कि गैसों का दाब मापा जाता है तो किससे, तो मैनोमीटर से। द्रव की श्यानता मापक क्या है, तो विस्कोमीटर, याद रखिएगा। द्रव की श्यानता क्या बताया, विस्कोमीटर। रिपीट कीजिए मेरे साथ, आप बोलिए, बोलने से फ्रेंड्स याद होता है प्लीज़। तो गैसों का दाब मापा जाता है किससे, तो मैनोमीटर से। गैसों का दाब मापा जाता है मैनोमीटर से। और द्रव की श्यानता मापक क्या है, तो विस्कोमीटर। ठीक है, द्रवों के प्रवाह की गति मापक क्या है, तो वेंचुरी मीटर। याद रखिएगा कि द्रवों के प्रवाह की गति मापक है क्या, तो वेंचुरी मीटर से मापते हैं हम लोग। नेक्स्ट है क्या कि बादलों की ऊंचाई, वेग तथा गति की दिशा की माप की जाती है, तो याद रखिए नेफोस्कोप से। तो मतलब बादलों की ऊंचाई, वेग तथा गति की दिशा की माप की जाती है किससे, तो नेफोस्कोप से माप की जाती है। नेक्स्ट है कि वाहन की चाल मापा जाता है तो टैकोमीटर से। जो वाहन जो होता है ना, वाहन की जो चाल मापते हैं वो टैकोमीटर से मापते हैं। और वाहन द्वारा जो तय, देखिए दोनों में कंफ्यूजन मत होइएगा, ये वाहन की चाल मापते हैं टैकोमीटर से और वाहन द्वारा तय की ये दूरी मापक यंत्र क्या है, तो ओडोमीटर है। ठीक है, अगर जो दूरी हम लोग दूरी मापक यंत्र कौन है, ओडोमीटर, जो आपके गाड़ी के आगे जो मीटर लगा हुआ है तो उसको ओडोमीटर कहते हैं, जिसमें आपको स्पीड बताता है कि कितना स्पीड है, वो उसको ओडोमीटर कहते हैं। ठीक है, और वाहन की चाल मापा जाता है किससे, टैकोमीटर से। रक्तचाप मापा जाता है तो सिस्फोनोमैनोमीटर से मापा जाता है, ब्लड प्रेशर। नेक्स्ट है आपका कि समुद्र में डूबी वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए प्रयोग किया जाता था, सोनार का प्रयोग करते हैं। और देखिए यहाँ पे सोनार का फुल फॉर्म कभी कभी एग्जाम में पूछ देता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एनी रेंजिंग, इसका फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। सोनार प्रयोग किया जाता है तो नौ संचालकों के द्वारा उसके, ठीक है, उसी के द्वारा सोनार का प्रयोग, सोनार का प्रयोग किया जाता है। और सागर की गहराई मापी जाती है तो फैदोमीटर से। देखिए सागर की अगर गहराई मापना हो ना तो फैदोमीटर से नापते हैं। और समुद्र तल से विमानों की ऊंचाई मापी जाती है तो अल्टीमीटर से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। समुद्र तल से विमानों की ऊंचाई किससे मापी जाती है, तो अल्टीमीटर से मापी जाती है। सोलर रेडिएशन मापा जाता है तो सोलर रेडिएशन मापा जाता है तो पायरी हीलियोमीटर से या पायरेनोमीटर से मापा जाता है। सोलर रेडिएशन किसमें मापा जाता है, तो पायरी हीलियोमीटर से या पायरे पायरेनोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट है क्या कि पनडुब्बी के अंदर से बाहर देखने के लिए किसका तो पेरिस्कोप का प्रयोग करते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर पनडुब्बी में है, उसको अंदर से बाहर बाहर देखने के लिए पेरिस्कोप का उपयोग किया जाता है।
<clears throat> नेक्स्ट है क्या कि ध्वनि का तीव्रता मापक यंत्र क्या है, तो ऑडियोमीटर। तो ध्वनि की तीव्रता मापक यंत्र क्या है, तो ऑडियोमीटर है। नेक्स्ट है आपका कि भूकंपीय तीव्रता मापी जाती है तो रिएक्टर पैमाने पर, मतलब भूकंप, देखिए दो कन्फ्यूजन होता है, एक होता है कि भूकंपीय तीव्रता मापक यंत्र क्या है तो सिस्मोग्राफ, और भूकंपीय तीव्रता मापी जाती है किसमें, तो रिएक्टर पैमाने पर। देखिए यंत्र पूछे तो सिस्मोग्राफ और मापी जाती है तो रिएक्टर पैमाने पर मापी जाती है। पौधे में वृद्धि मापने का यंत्र क्या है, तो क्रेस्को क्रेस्कोग्राफ है। पौधे में वृद्धि मापने का यंत्र क्या है, इंपॉर्टेंट है, क्रेस्कोग्राफ। हवा के वेग तथा उसकी दिशा मापने के लिए प्रयोग किया जाता है तो एमिनोमीटर का। याद रखिएगा कि हवा के वेग और हवा की दिशा मापने के लिए इसका तो एनीमो सॉरी एमिनोमीटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है क्या कि दूध उत्पादन में वसा की मात्रा किस यंत्र द्वारा, ब्यूटीरोमीटर। याद रखिएगा अगर दूध में जो फैट को मापने के लिए ना किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है तो ब्यूटीरियो ब्यूटीरोमीटर का उपयोग किया जाता है। अब देखिए कोई इंसान अगर झूठ बोलता है तो पता लगाने के लिए पॉलीग्राफ का उपयोग किया जाता है, ठीक है, पॉलीग्राफ। घूमती हुई वस्तुओं की गति को माप की गति की जाती है तो गायरोस्कोप से, मतलब घूमती हुई वस्तुओं की गति को माप की जाती है तो किससे, तो गायरोस्कोप से। नेक्स्ट है कि घूमते हुए चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन को मापा जाता है तो एस्ट्रो एस्ट्रोबोस्कोप से, याद रखिएगा। मतलब घूमते हुए चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन को मापा जाता है तो एस्ट्रो एस्ट्रोस्कोप से। नेक्स्ट है आपका किलोवाट घंटा इकाई है तो ऊर्जा की, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पूछे हुए एग्जाम में, ठीक है। तो ऊर्जा की इकाई क्या है तो किलोवाट घंटा, बहुत सारा किलोवाट प्रति घंटा बहुत सारा कन्फ्यूजन देता है, तो याद रखिएगा कि जो ऊर्जा का जो एसआई मात्रा क्या है, इकाई क्या है, सॉरी यूनिट क्या है, तो किलोवाट घंटा है, ठीक है। बोलोमीटर से मापा जाता है तो तापमान को, वोलोमीटर से किससे मापा जाता है तो तापमान को मापा जाता है। देखिए अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके हर एक एग्जाम में कन्फ्यूजन होता है, ठीक है, तो देखिए सदिश एवं अदिश राशियाँ, स्केलर वेक्टर देखते हैं। तो देखिए वैसी राशियाँ जिसमें केवल परिमाण हो तो सदिश अदिश राशि कहते हैं, केवल परिमाण हो अदिश राशि और परिमाण के साथ साथ दिशा हो क्या कहलाएगा, सदिश राशि कहलाता है, ठीक है। अब देखते हैं क्या कि अदिश राशि कौन कौन है, ये कन्फ्यूज रट जाइए फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए द्रव्यमान हो गया, चाल, आयतन, कार्य, ऊर्जा, शक्ति, समय, दाब, ताप, आवृत्ति, विद्युत धारा, घनत्व और दूरी। तो देखिए फ्रेंड्स आप कुछ लॉजिकली भी याद कर सकते हैं। देखिए अगर हम लोग कोई काम करते हैं यानी कि कोई कार्य करते हैं तो उसमें ऊर्जा लगता है। ऊर्जा लगने के लिए क्या हमारे पास शक्ति होना चाहिए, शक्ति के लिए क्या मतलब कोई भी काम करते हैं तो उसमें समय भी लगता है, और समय के साथ कोई काम करते हैं तो उसमें प्रेशर भी होता है, और प्रेशर के साथ क्या होता है अगर कोई काम अगर ज़्यादा टेम्परेचर हो तो हमको गर्मी भी लगता है। तो इस तरह से आप लोग कुछ ऐसे याद रखिए ताकि आप लोग को याद रहे कि प्रमुख अदिश राशियाँ कौन है, तो द्रव्यमान हो गया, चाल हो गया, आयतन हो गया, कार्य हो गया, ऊर्जा, शक्ति, समय, दाब, ताप, आवृत्ति, विद्युत धारा, घनत्व और दूरी। तो ये क्या है आपका अदिश राशि। फ्रेंड्स तो एक याद कर लिए, दोनों दूसरा ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा लगभग, ठीक है। अब देखिए अब वैसी भौतिक राशियाँ जिनमें परिमाण तथा दिशा दोनों होता है क्या कहलाता है, सदिश राशि। अब देखिए सदिश राशि कौन कौन है आते एग्जाम में कि इनमें से कौन सदिश राशि नहीं है, ये क्वेश्चन आता है।
देखिए वेग जो है आपका सदिश राशि है, आवेग भी आपका सदिश राशि है, विस्थापन आपका सदिश राशि है, बल आपका सदिश राशि है, त्वरण, संवेग और भार, ये सब क्या है, सदिश राशि है, तो याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए चाल, वेग, विस्थापन एवं त्वरण, इसके बारे में देखते हैं। तो देखिए एक निश्चित दिशा में दो वस्तुओं के बीच की लंबवत दूरी कहलाती है क्या, तो विस्थापन कहलाती है, ठीक है। तो एक निश्चित दिशा में दो वस्तुओं के बीच की लंबवत दूरी क्या कहलाती है, तो विस्थापन कहलाती है। अब देखते हैं क्या कि किसी वस्तु द्वारा इकाई समय में तय की गई दूरी क्या कहलाता है, तो किसी वस्तु द्वारा इकाई समय में तय की गई दूरी चाल कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्या कि किसी वस्तु द्वारा निश्चित दिशा में इकाई समय में तय की गई दूरी क्या कहलाता है, तो वेग कहलाता है, ठीक है। तो किसी वस्तु द्वारा निश्चित दिशा में इकाई समय में तय की गई दूरी क्या कहलाता है, तो वेग। देखिए कभी एग्जाम में डेफिनेशन भी पूछ देता है, तो मैं इसलिए ये अच्छा है, आप इसे देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए नेक्स्ट है कि चाल तथा वेग का मात्रक क्या होता है, मीटर पर सेकेंड होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि चाल तथा वेग का मात्रक क्या होता है, तो मीटर पर सेकेंड होता है इसका मात्रक। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि वेग तथा चाल, देखिए अगर पूछे कि चाल तथा वेग का मात्रक पूछे तो मीटर पर सेकेंड, मतलब मीटर प्रति सेकेंड अगर बता दीजिएगा। और वेग तथा चाल की बीमा क्या होती है, तो एल टी माइनस वन होता है, याद रखिएगा, दोनों में कन्फ्यूजन नहीं है। बहुत अच्छा है कि चाल तथा वेग का मात्रक मीटर पर सेकेंड और वेग तथा चाल की बीमा क्या है, तो एल टी माइनस वन, ठीक। और किसी पिंड द्वारा इकाई समय में ध्रुवांतर पर बनाया गया कोण कहलाता है क्या, तो कोणीय वेग कहलाता है, कोणीय वेग। मतलब किसी पिंड द्वारा इकाई समय में ध्रुवांतर पर बनाया गया कोण क्या कहलाता है, कोणीय वेग कहलाता है। देखिए कोणीय वेग का मात्रक होता है रेडियन पर सेकेंड, याद रखिए कोणीय वेग का मात्रक क्या होता है, रेडियन पर सेकेंड होता है। और कोणीय वेग की बीमा होता है M L T minus one, M L T minus one, ठीक है। तो याद रखिएगा चाल और वेग का बीमा क्या होता है, एल टी माइनस वन, और यहाँ पे कोणीय वेग का क्या है, तो M L T minus one है। वेग परिवर्तन की दर क्या कहलाती है, तो त्वरण कहलाता है, ठीक है। अब देखिए त्वरण का ऐसे ही मात्रा क्या होता है, तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, ठीक है। त्वरण की बीमा होती है तो एल टी माइनस टू, ठीक है, याद रखिएगा। वेग और चाल का होता है क्या होता है, तो याद रखिएगा मैंने अभी आपको बताया कि बेर वेग हो गया और चाल का हो गया एल टी माइनस वन होता है, ठीक है, वेग और चाल का। और यहाँ पे क्या है, त्वरण की बीमा क्या है, तो एल टी माइनस टू होता है, कन्फ्यूजन मत होइएगा। एल टी माइनस वन होता है वेग और चाल का, और त्वरण का क्या होता है, एल टी माइनस टू होता है। नेक्स्ट है कि ऋणात्मक त्वरण कहलाता है तो मंदन कहलाता है। अब देखिए बल आवेग एवं बल आघूर्ण क्या होता है उसके बारे में देखते हैं। तो देखिए यदि कोई बल किसी वस्तु पर बहुत कम समय तक कार्यरत रहे तो बल और समय के गुणनफल को उस वस्तु को क्या कहते हैं, तो आवेग कहते हैं। क्या बताया मैंने, फिर से सुनिए कि यदि कोई बल किसी वस्तु पर बहुत कम समय तक कार्यरत, बहुत थोड़ी देर के लिए काम करे और बल और समय के गुणनफल के उस वस्तु को क्या कहते हैं, तो आवेग कहते हैं। अब देखिए आवेग का मात्रक होता है तो न्यूटन सेकेंड होता है, आवेग का आवेग का मात्रक क्या होता है, न्यूटन सेकेंड होता है। और बल एक प्रकार का क्या है, तो दबाव या खिंचाव है, ठीक है। और बल का ऐसे मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, ठीक है। और बल का सीजीएस मात्रक ये डाइन याद रखिएगा, डाइन, ठीक है। तो बल का सीजीएस मात्रक क्या होता है, तो डाइन होता है। एक न्यूटन बराबर होता है तो दस के पाँच डाइन के, ये इंपॉर्टेंट है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है कि एक न्यूटन बराबर होता है तो दस दस की पावर पाँच यानी कि ten to power five dyne के, नेक्स्ट है कि देखिए बल की बीमा होती है तो M L T minus two. देखिए इसमें कन्फ्यूज़न होता है तो प्लीज़ आप कन्फ्यूज़न को दूर रखिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बल की बीमा पूछा है तो बल की बीमा क्या होता है, M L T minus two होता है। अब देखिए बल बल गुणनफल है तो मात्रा और त्वरण का, तो बल किसका गुणनफल है, तो मात्रा और त्वरण का गुणनफल है। वृत्तीय मार्ग पर केंद्र की ओर लगने वाला बल क्या कहलाता है, तो अभिकेंद्रीय बल। मतलब वृत्तीय मार्ग पर जो केंद्र की ओर लगने वाला बल कौन सा कहलाता है, तो अभिकेंद्र। देखिए फ्रेंड्स एक होता है अभिकेंद्रीय और एक होता है अपकेंद्रीय, तो मैं आपको अपकेंद्रीय बना बताता हूँ, ठीक है। वृत्तीय मार्ग पर केंद्र की ओर लगने वाला बल क्या कहलाता है, तो अभिकेंद्रीय बल कहलाता है। अभिकेंद्रीय बल के उदाहरण क्या है, तो पृथ्वी के परितः कृत्रिम उपग्रहों की गति। तो पृथ्वी के परितः जो कृत्रिम उपग्रहों की गति जो है ना वो अपकेंद्रीय बल पर कार्य करती है। अब देखिए कि अभिकेंद्रीय बल की दिशा होती है तो केंद्र की ओर, मतलब अभिकेंद्रीय बल की जो दिशा होगी ना वो केंद्र की ओर होती है, ध्यान रखिए केंद्र की ओर होती है। अब देखिए वृत्तीय मार्ग पर केंद्र से बाहर लगने वाला बल क्या कहलाता है, अपकेंद्रीय बल, ठीक है। वृत्तीय मार्ग पर केंद्र से बाहर लगने वाला बल क्या कहलाएगा, तो अपकेंद्रीय बल कहलाता है। अब देखिए यहाँ पे है कि कपड़ा सुखाने तथा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन कार्य करती है अपकेंद्रीय। जैसे वॉशिंग मशीन जो है और दूध से जो हम लोग मक्खन निकालते हैं ना, अपकेंद्रीय मतलब मक्खन डालते हैं तो अप मतलब बाहर निकालना, तो अप यानी कि अपकेंद्रीय यानी कि बाहर निकालते हैं उसे क्या कहेंगे, अपकेंद्रीय कहते हैं, ठीक है। अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर क्या काम करता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कपड़ा सुखाने तथा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीन कार्य करती है तो अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करती है। नेक्स्ट है क्या कि देखिए सर्कस में मौत का कुआँ का खेल उदाहरण है तो अपकेंद्रीय बल पर, ठीक है। अप मतलब ये नीचे से क्या होता है कि ऊपर आता है, तो अपकेंद्रीय याद रखिएगा सर्कस में जो मौत का कुआँ का खेल उदाहरण किसका, तो अपकेंद्रीय बल का है। नेक्स्ट है आपका कि बल द्वारा किसी वस्तु को एक अक्ष के परितः घुमाने की क्रिया क्या कहलाती है, तो बल आघूर्ण कहलाती है। क्या कहलाती है, तो बल आघूर्ण। क्या, तो ये बल द्वारा किसी वस्तु को एक अक्ष के परितः घुमाने की क्रिया क्या है, तो बल आघूर्ण कहलाती है। देखिए बल आघूर्ण क्या है, तो एक सदिश राशि, इंपॉर्टेंट है सदिश राशि। नेक्स्ट है कि बल आघूर्ण का मात्रक होता था न्यूटन मीटर। बल आघूर्ण का मात्रक क्या होता है, न्यूटन मीटर होता है। और बल आघूर्ण की बीमा होती है तो M L two T minus two, M L two T minus two, ठीक है। नेक्स्ट है कि आकि जड़त्व आघूर्ण एवं कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है तो बल आघूर्ण या टॉर्क, मतलब जड़त्व आघूर्ण एवं कोणीय त्वरण का गुणनफल क्या होता है, तो बल आघूर्ण यानी कि टॉर्क होता है। अब देखिए सरल मशीन के बारे में देखते हैं, ठीक है। सरल मशीन एक युक्ति होता है जिसकी सहायता से सुविधाजनक बिंदु पर बल लगाकर कोई कार्य किया, मतलब कि सरल मशीन क्या होता है, कोई सुविधाजनक से कोई कार्य करे, आसानी से जो कोई कार्य करे हो जाए उसे सरल मशीन कहते हैं, ठीक है। अब देखिए सरल मशीन कार्य करती है तो बल आघूर्ण के सिद्धांत पर, इंपॉर्टेंट है कि सरल मशीन किस पे कार्य करती है, तो बल आघूर्ण के सिद्धांत पर कार्य करती है। देखिए सरल मशीन के उदाहरण क्या है, तो उत्तो, उत्तोलक और घिरनी, ये क्या है, तो सरल मशीन के उदाहरण है। अब देखिए फ्रेंड्स ये एग्जाम में आता है क्वेश्चन कि प्रथम श्रेणी के उत्तोलक कौन है, द्वितीय श्रेणी के और तृतीय श्रेणी के, तो याद रख रट जाइएगा इसको। प्रथम श्रेणी के उत्तोलक जो है वो कौन कौन है, देखिए ध्यान से। तो देखिए कैंची हो गया, पिलास हो गया, हैंडपम्प, झूला, कील उखाड़ने की मशीन, तो ये प्रथम श्रेणी के उत्तोलक है। क्या बताया मैंने, कैंची, पिलास, हैंडपम्प, झूला, कील उखाड़ने की मशीन, ये प्रथम श्रेणी के हैं। अब द्वितीय श्रेणी के देखिए तो सिरौता, ओपनर, नींबू निचोड़ने वाले की मशीन, ये सब द्वितीय श्रेणी के क्या आते हैं। याद रखिए द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक कौन है, तो याद रखिएगा सिरौता, सॉरी सरौता हो गया, ओपनर, नींबू निचोड़ने की मशीन। और देखिए तृतीय श्रेणी के उत्तोलक क्या होते हैं, स्टेपलर, चिमटा, मनुष्य का हाथ, किसान का हल तथा बेलचा, ये सब जो होते हैं वो तृतीय श्रेणी के उत्तोलक होते हैं। ठीक, नेक्स्ट देखिएगा, उत्तोलक द्वारा उठाए गए भार तथा भार को उठाने में लगाए गए आयास बल के अनुपात को क्या कहते हैं, तो उत्तोलक का यांत्रिक लाभ कहते हैं। ठीक है, तो यह क्या कहते हैं, तो उत्तोलक का यांत्रिक लाभ कहते हैं। नेक्स्ट है आपका कि प्रक्षेप्य गति क्या होता है, तो जब किसी पिंड को क्षैतिज गति से कोण बनाने, कोण बनाते हुए ऊर्ध्वाधर तल में प्रक्षेपित किया जाता है तो पिंड का यह गति क्या कहलाता है, तो प्रक्षेप्य गति कहलाता है। तो जब किसी पिंड को क्षैतिज गति से कोण बनाते हुए ऊर्ध्वाधर तल में प्रक्षेपित किया जाता है उसे क्या प्रक्षेप्य गति कहते हैं। अब देखिए कि प्रक्षेप्य गति का उदाहरण क्या है, तो धनुष से छूटा हुआ बाण और तोप से छूटा हुआ गोला। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो एग्जाम में आ सकता है कि धनुष से छूटा हुआ बाण ये किस गति का उदाहरण है, तो याद रखिएगा प्रक्षेप्य गति, और तोप से छूटा हुआ गोला ये भी किसका है, तो प्रक्षेप्य गति का है। प्रक्षेप्य का अर्थ होता है तो परवलयाकार होता है। ठीक है, परवल परवलाकार होता है क्या, तो प्रक्षेप्य गति का पथ का मतलब प्रक्षेप का पथ होता है तो क्या होता है, तो याद रखिएगा परवलयाकार होता है। प्रक्षेप की अधिकतम दूरी तक फेंकने के लिए प्रक्षेपित किया जाता है तो 45 डिग्री कोण से, मतलब प्रक्षेप को अधिकतम दूरी तक फेंकने के लिए प्रक्षेपित किया जाना चाहिए तो 45 डिग्री कोण से। नेक्स्ट है आपका कि प्रक्षेप की इका मतलब ऊंचाई अधिकतम होगी जब प्रक्षेप कोण होगा तो 90 डिग्री, जब प्रक्षेप कोण का 90 डिग्री होगा तो इसकी ऊंचाई क्या होगी, तो अधिकतम होगी। अब देखिए घर्षण एवं घर्षण बल देखते हैं क्या है। ठीक है, तो वह बल जो वस्तुओं के संपर्क तल पर कार्य करता है तथा सापेक्ष गति का विरोध करता है क्या कहलाता है, तो घर्षण बल कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है, तो घर्षण बल कहलाता है। ठीक है, अब देखिए मशीनों में घर्षण कम करने के लिए प्रयोग किया जाता है तो स्नेहक यानी कि ग्रेफाइट का, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, याद रखिएगा कि मशीनों में घर्षण कम करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, स्नेहक का यानी कि ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है। और किसी सरकती वस्तु पर लगने वाला घर्षण बल क्या कहलाता है, तो सर्पी घर्षण, मतलब कोई भी वस्तु जो नीचे सरकता है ना उस पर सर्पी घर्षण बल कार्य करता है। और किसी लुढ़कती हुई वस्तु के सतह के बीच लगने वाला बल क्या कहलाता होता है, लोटनिक घर्षण बल। याद रखिए जो जो वस्तु लुढ़केगा ना उसको लोटनिक घर्षण बल उस पर कार्य करता है। और किसी वस्तु को किसी सतह पर खिसकाने पर जो घर्षण बल गति का विरोध करता है उसे क्या कहा जाता है, उसे स्थैतिक घर्षण बल कहते हैं। मतलब कोई भी घर्षण बल कोई भी विरोध करता है, इसमें कुछ बीच धक्का देते हैं तो धक्का देने से वस्तु रुक जाता है, घर्षण हो जाता है, तो स्थैतिक घर्षण बल के कारण ये होता है। नेक्स्ट है आपका कि किस घर्षण बल का मान सबसे अधिक होता है, तो स्थैतिक घर्षण बल, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि किस घर्षण बल का मान सबसे अधिक होता है, तो स्थैतिक घर्षण बल का मान सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट है क्या कि लोटनिक घर्षण बल का मान सबसे कम होता है।
अंतरिक्ष से गिरता हुआ पिंड पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करने पर जल उठता है तो वायु के घर्षण के कारण। मतलब होता क्या है कि अंतरिक्ष से गिरता हुआ पिंड अगर पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करने पर ना वो जल मतलब आग लग जाता है उसमें, क्यों? क्योंकि वायु में क्या होता है कि घर्षण होता है, इसीलिए क्या होता है कि जल उठता है। नेक्स्ट है क्या कि ब्लैक बोर्ड तथा कागज़ पर लिखना संभव है घर्षण के कारण, और घर्षण नहीं रहेगा तो हम लोग नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। और वाहनों में स्नेहक तेल का प्रयोग किया जाता है तो घर्षण कम करने के लिए, जो हमारा वाहन है ना उसमें क्या स्नेहक तेल का प्रयोग किया जाता है ताकि घर्षण उसमें क्या हो, कम। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट न्यूटन के गति के नियम एवं जड़त्व। देखिए आपको पता होना चाहिए कि प्रिंसिपिया जो पुस्तक है ना ये न्यूटन के द्वारा लिखा गया था। प्रिंसिपिया पुस्तक किसने लिखा था? न्यूटन ने लिखा। और गति का नियम किसने दिया था? न्यूटन ने दिया, ठीक है। और न्यूटन के प्रथम गति नियम के अनुसार कोई गतिमान या स्थिर वस्तु अपनी गति या स्थिति अवस्था को तब तक बनाए रखती है जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। मतलब कोई अगर वस्तु स्थिर है तो स्थिर अवस्था में रहेगा, जब वो गतिशील तो उस पर जब तक कोई बाहरी बल नहीं लगाएंगे तब तक वो गति गतिमान या स्थिर अवस्था में नहीं आता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट न्यूटन के न्यूटन का प्रथम गति नियम कहलाता है तो गैलीलियो या जड़त्व का नियम, ठीक है, याद रखिएगा। न्यूटन के प्रथम गति का नियम क्या कहलाता है? तो गैलीलियो या जड़त्व का नियम कहते हैं, ठीक है। पहला नियम से क्या मिलता है? तो हमका हमको डेफिनेशन मिलता है, और दूसरे नियम से क्या मिलता है? तो इसका फॉर्मूला के व्यंजक प्राप्त होता है। जड़त्व के नियम का खोज किसने था? गैलीलियो ने किया था। नेक्स्ट है क्या कि बस के अचानक चलने पर यात्री के पीछे की ओर गिरता है तो विराम के जड़त्व के कारण। मतलब बस क्वेश्चन आता है कि बस के अचानक, मान लो कि बस में बैठे हुए अगर अचानक बस क्या होता है कि चलता है, चलने पर यात्री होता है क्या कि जब चलेगा तो यात्री देखिएगा कि आप बैठे होंगे तो आप पीछे आ जाइएगा, तो ये क्या होता है विराम के जड़त्व के कारण होता है ऐसा, ठीक है। या होता क्या है कि बस के अचानक रुकने से यात्री की आगे की ओर झुकता है तो गति के जड़त्व दोनों का सेम विराम के जड़त्व के कारण और ये गति के जड़त्व के कारण। तो यार रुका हुआ मतलब विराम और चल रहा है मतलब गति, तो ये कन्फ्यूजन मत होइएगा दोनों में, ठीक है। नेक्स्ट है कि डंडे से प्रहार करने पर कोट का धूल झड़ जाता है तो विराम के जड़त्व के कारण। मान लीजिए क्या कि मान लीजिए कोट रखा हो, कोट में धूल पड़ा हुआ है तो धूल में क्या होता है कि डंडे से मारते हैं तो वो तो विराम में रहता है ना, जब मारते हैं तभी तो वो जड़त्व में आता है ना, तो विराम के जड़त्व के कारण क्या होता है कि डंडे से मारने पर कोट की धूल झड़ जाती है। देखिए वस्तु के जड़त्व मापने की क्या क्या है? तो द्रव्यमान है। वस्तु के जड़त्व मापने की क्या क्या है? तो द्रव्यमान है। बल की परिभाषा प्राप्त होती है तो प्रथम गति नियम से। हम बताया आपको कि बल की परिभाषा प्राप्त होती है तो प्रथम गति के नियम से, ठीक है। और इसका व्यंजक प्राप्त होता है दूसरे गति के नियम से, ठीक है, याद रखिएगा। और न्यूटन के दूसरे गति नियम के अनुसार किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर वस्तु पर लगने वाले बल के अनुक्रमानुपाती होता है, याद रखिएगा, ठीक है। मतलब होता क्या कि न्यूटन के दूसरे गति नियम से क्या होता है तो किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर वस्तु पर लगने वाले बल के अनुक्रमानुपाती होता है। नेक्स्ट है क्या कि देखिए बल का व्यंजक प्राप्त होता है न्यूटन के दूसरा गति से फॉर्मूला होता है।
नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है कि न्यूटन की तृतीय गति नियम के अनुसार देखिए प्रत्येक क्रिया के उसके बराबर तथा विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया आपको पता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने के कारण क्या है, तो प्रतिक्रिया, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं क्या कि न्यूटन थर्ड लॉ में क्या होता है कि अगर कोई अगर अगर व्यक्ति अगर नाव पे बैठा हुआ है तो जब वो नाव से उतरता है तो नाव को पीछे और धक्का देता है, वो आ गया, तो ये न्यूटन थर्ड लॉ पे ही कार्य करता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और गति का प्रथम समीकरण क्या है, तो v बराबर you plus A T, याद रखिएगा, गति का प्रथम हो गया। और गति का द्वितीय समीकरण एस बराबर U T plus half A T square, याद रखिएगा। प्रथम क्या है, v बराबर U U plus A T, द्वितीय क्या हो गया, द्वितीय समीकरण गति का तो एस बराबर U T plus half A T square. और गति का द्वितीय समीकरण मतलब संबंध प्रदान करता है तो वस्तु की स्थिति समय के बीच प्रदान करता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमेशा की तरह मैं आपको फिर से एक नया टॉपिक लेके आया हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये विभिन्न मतलब विज्ञान की विभिन्न शाखाएँ, तो देखिए इससे रिलेटेड आपको एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको एक नए क्वेश्चन आपको एग्जाम में, तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत जरूर देखिए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग का सपोर्ट और प्यार चाहिए, क्योंकि ये हमेशा बना रहेगा तो ये कोई भी चैनल आगे ग्रोथ कर सकता है, नहीं आपके बिना ये कोई भी चैनल ग्रोथ नहीं कर सकता। प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर अच्छा लगे तो कम से कम आप एक लाइक और सब्सक्राइब कर ही सकते हैं। इतना तो आप इतना दिन से मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो प्लीज़ इतना तो आप मेरे लिए कर सकते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए शाखाएं देखते हैं और इसका अध्ययन। तो देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि न्यूमिस्मेटिक। तो देखिए न्यूमिस्मेटिक जो है वो सिक्कों का अध्ययन संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन आता है कि, कि सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो न्यूमिस्मेटिक कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, एकोस्टिक्स क्या होता है, ध्वनि विज्ञान। तो ये एकोस एकोस्टिक्स जो है, स्टिक्स जो है वो ध्वनि विज्ञान संबंधित है। देखिए ये इतना इंपॉर्टेंट है। ये एंटोमोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। कीट पतंग विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है, एंटोमोलॉजी कहलाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट। पक्षी विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है, ऑर्निथोलॉजी। पक्षी विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है, तो ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। और ये दूसरा तो और इंपॉर्टेंट, रेशम उत्पादन सेरीकल्चर। रेशम उत्पादन का संबंध किससे है, तो ये सेरीकल्चर से, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका मधुमक्खी पालन, तो ये एपीकल्चर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये हार्टिकल्चर जो है ये पुष्प फलों वाले पौधे का अध्ययन कहलाता है, हार्टिकल्चर कहलाता है। और कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो माइकोलॉजी, कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका कि मानव विकास का अध्ययन, ये कहलाता है एंथ्रोपोलॉजी। मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है, तो एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। खगोलीय पिंडों का अध्ययन क्या कहलाता है, एस्ट्रोनॉमी। खगोलीय पिंडों का अध्ययन क्या कहलाता है, एस्ट्रोनॉमी। जीवाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है, बैक्टीरियोलॉजी, आपको पता होना चाहिए। और फूलों के रंग का अध्ययन क्या कहलाता है, तो क्रोमेटोलॉजी, मतलब फूलों के रंग का अध्ययन क्या कहलाता है, तो क्रोमेटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट है आपका कि देखिए नक्शा बनाने की कला क्या है, तो कार्मोग्राफी, ठीक है, कार्मोग्राफी है। और त्वचा रंगों का अध्ययन क्या कहलाता है, डर्मेटोलॉजी, ये इंपॉर्टेंट है कि त्वचा रंगों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो डर्मेटोलॉजी कहलाता है। जीवों के प्रजातीय गुण क्या कहलाता है, इथोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट है कि स्वप्नों का अध्ययन इंपॉर्टेंट है कि ओनिरोलॉजी। ओनिरोलॉजी जो है वो क्या कहलाता है? स्वप्नों का अध्ययन कहलाता है ओनिरोलॉजी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट ये भी कर रहा हूँ कि ये देखिए फ्रेंड्स, आपका बायोलॉजी तो पूरा कंप्लीट कर दिया हूँ और फिजिक्स में आपसे स्टार्ट किया हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं चाहता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को एक बार नहीं दो बार देखिए, रिवीजन के तौर पर देखिए। कोई चीज़ बार बार बुक मतलब कि दस बुक पढ़ने से नहीं होता, आप एक ही बुक को ना बार बार पढ़िए ताकि आपको जितना क्वेश्चन पढ़े आपका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छे से बिल्ड हो जाए। तो प्लीज़ आप एक ही वीडियो को दो तीन बार देखिए ताकि आपका नॉलेज पावर और ज़्यादा बढ़ जाए और वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। और जीवों के प्रजातीय गुण क्या है? इथोलॉजी हो गया। स्वप्नों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑर्निरोलॉजी कहलाता है। ठीक है, ऑर्निरोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट है आपका कि वंशानुगत गुण का अध्ययन का जेनेटिक्स कहलाता है। समस्त ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कॉस्मोलॉजी। समस्त ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कॉस्मोलॉजी। नेक्स्ट है कि गुर्दा का अध्ययन तो नेफ्रोलॉजी। ठीक है, गुर्दा का अध्ययन। मस्तिष्क रोग का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूरोलॉजी। मस्तिष्क रोग का अध्ययन न्यूरोलॉजी। ये इंपॉर्टेंट है कि फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? पोमोलॉजी। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पोमोलॉजी कहलाता है। वायरस का अध्ययन वायरोलॉजी पता है आपको। मत्स्य पालन की कला क्या है? तो पीसी कल्चर। मत्स्य पालन की कला याद रखिएगा पीसी कल्चर। नेक्स्ट है आपका कि मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो मायोलॉजी। स्त्री रोग विज्ञान का अध्ययन गाइनोको गाइनोकोलॉजी। हृदय रोग का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कार्डियोलॉजी। हृदय रोग का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कार्डियोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट आपका धातु विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? मेटालर्जी मेटालर्जी मेटालर्जी। धातु विज्ञान का अध्ययन मेटालर्जी कहलाता है। अनुवांशिक का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जेनेटिक्स। अनुवांशिक का अध्ययन जेनेटिक्स। खोपड़ी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फ्रेनोलॉजी। खोपड़ी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फ्रेनोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट है आपका कि संख्याओं का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूमेरोलॉजी। न्यूमेरोलॉजी ये संख्याओं का अध्ययन कहलाता है। और तंतुओं या उत्तक का अध्ययन क्या कहलाता है? हिस्टोलॉजी। तंतुओं या उत्तक का अध्ययन क्या कहलाता है? हिस्टोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट है आपका कि यकृत का अध्ययन क्या कहलाता है? हिपैटोलॉजी। यकृत का अध्ययन क्या कहलाता है? तो हिपैटोलॉजी कहलाता है। शिला या पत्थर पर मुद्रण का अध्ययन लिथोग्राफी। शिला या पत्थर पर मुद्रण का अध्ययन क्या कहलाता है? लिथोग्राफी कहलाता है। कान का अध्ययन, कान का अध्ययन ओटोलॉजी। कान का अध्ययन क्या कहलाता है? ओटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट है आपका गैसों का अध्ययन, इंपॉर्टेंट है ये न्यूमेटिक्स। न्यूमैटिक्स गैसों का अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूमैटिक्स कहलाता है। प्रकाश का अध्ययन क्या कहलाता है? फोटोलॉजी। प्रकाश का अध्ययन क्या कहलाता है? फोटोलॉजी। एक्स किरणों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो रेडियोलॉजी। एक्स किरणों का अध्ययन क्या कहलाता है? रेडियोलॉजी। पशु रसायन का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जुकैमी। पशु कल्याण का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जुकैमी कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है ये अंगूर का अध्ययन। अंगूरों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो विटीकल्चर। अंगूरों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो विटीकल्चर, याद रखिएगा। केचुआ पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? वर्मी कल्चर, ये भी इंपॉर्टेंट है। केचुआ पालन का अध्ययन वर्मी कल्चर। शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी, बहुत इंपॉर्टेंट है। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी। नेक्स्ट है आपका कि जीव विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? तो साइटोलॉजी। जीव विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। और पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंथोलॉजी। पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंथोलॉजी कहलाता है। फसली पादपों का अध्ययन क्या कहलाता है? एग्रोनॉमी।
फसली पादपों का अध्ययन क्या कहलाता है? एग्रोनॉमी कहलाता है। नेक्स्ट है आपका कि सौंदर्य का अध्ययन क्या कहलाता है? तो केलोलॉजी, सौंदर्य का अध्ययन केलोलॉजी। समस्त ब्रह्मांड का अध्ययन इंपॉर्टेंट है कि कॉस्मोलॉजी, समस्त ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? कॉस्मोलॉजी कहलाता है। शब्दों तथा वाक्यों का अध्ययन क्या कहलाता है? सीमेंटिक्स, सीमेंटिक्स कहलाता है। और मृदा का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पेडोलॉजी। बहुत इंपॉर्टेंट है कि मृदा का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पेडोलॉजी कहलाता है। तो देखिए फ्रेंड्स फाइनली यहाँ पे आपका ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। देखिए फ्रेंड्स ये आप अगर हो सके तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए आने वाले एग्जाम बिहार SSC, बिहार SI और बिहार पुलिस, ठीक है, सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ आप शुरू से लेकर अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा। और चैनल अच्छा लगे तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, उससे ज्वाइन होकर आप, आप नया कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप टेलीग्राम से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।